Hello everyone, welcome to NAMDEV ACADEMY YouTube channel. स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल NAMDEV ACADEMY में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि रेलवे ग्रुप डी का पेपर हुआ है 8 अक्टूबर 2018 को। इसके तीनों शिफ्ट के रिव्यूज़ की बात करेंगे कि शिफ्ट वन, टू और थ्री तीनों शिफ्ट में क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चलो बिना देर के स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो और देखते हैं कि आज 8 अक्टूबर 2018 को रेलवे ग्रुप डी में क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो गाइस, अभी तक आपने NAMDEV ACADEMY यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटी के चिन्ह को दबा लीजिए, जिससे आपको हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। तो देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया है कि 2018 की जो बेस्ट मराठी फिल्म है जिसे नेशनल अवार्ड भी मिला है, ये कौन सी मूवी है, ये किस, इस फिल्म का नाम क्या है? तो इसका नाम है कच्चा नींबू, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन पूछा गया है कि वन इंडियन गर्ल जो पुस्तक है, बुक है, इसके ऑथर कौन है? तो इसके ऑथर है चेतन भगत। चेतन भगत ने ये पुस्तक लिखी है। एक प्रश्न पूछा है देवेंद्र झाझड़िया है, इस इनका किस खेल से संबंध है? तो देवेंद्र झाझड़िया की बात करें तो ये एक एथलीट है और क्या है, जेवलिन थ्रोअर है। मतलब जेवलिन थ्रोअर जो होते हैं वो एथलीट ही होते हैं, ठीक है। फिर पूछा गया कि 2017 चेस चैंपियनशिप हुई, इसके चेस चैंपियनशिप का जो अवार्ड है ये किसे मिला? तो 2017 के चेस चैंपियनशिप का जो अवार्ड मिला वो मिला तनजोंगी को, ठीक है। फिर जाके एक क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है कि मुद्रा रक्षक पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? तो देखो मुद्रा रक्षक जो पुस्तक है इसके लेखक है विशाखा दत्ता। एक प्रश्न यहाँ पे पूछा गया है डेल से कि डेल के सीईओ कौन है? तो डेल की बात करें तो इसके सीईओ है माइकल एस डेल, ठीक है। एक प्रश्न यहाँ पे पूछा गया उत्तराखंड के राज्यपाल कौन है? तो देखो उत्तराखंड के राज्यपाल की बात करें तो बेबी रानी मौर्य है, यह है उत्तराखंड की राज्यपाल। अगर आपसे पूछा जाए कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है तो त्रिवेंद्र सिंह रावत है, ये उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि उत्तराखंड की राजधानी क्या है तो हमारा उत्तर हो जाएगा देहरादून, ठीक है। फिर देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि केरल के मुख्यमंत्री कौन है? तो केरल के मुख्यमंत्री पिनारई विजयन। फिर अगर पूछा जाए केरल की राजधानी क्या है तो तिरुवनंतपुरम उत्तर हो जाएगा हमारा। एक क्वेश्चन यहाँ पूछा गया कि यूएस ओपन 2017 जो हुए इसमें सिंगल विजेता कौन रहे? तो ये रहे रफाल नडाल, ठीक है। फिर यहाँ पूछा है 2018 का जो सद्भावना पुरस्कार है ये किसे मिला? तो 2018 का जो सद्भावना पुरस्कार है ये मिला गोपाल कृष्ण गांधी को मिला। फिर यहाँ पूछा है कि सिक्किम के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो देखो सिक्किम की बात करें तो ब्रांड एम्बेसडर है ए आर रहमान, जो कि बहुत प्रसिद्ध गायक है, सिंगर है ये, ठीक है। तो और सिक्किम की राजधानी की बात करें तो सिक्किम की राजधानी गंगटोक। फिर एक यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है कि डीएनए BANK है ये कहाँ खोला जा रहा है? तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि डीएनए BANK है किस तरह का BANK है। तो डीएनए BANK की बात करें तो ये एनिमल BANK है जिसे खोला जा रहा है उत्तर प्रदेश में खोला जा रहा है, ठीक है।
और उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ है। और उत्तर प्रदेश की बात करें तो मुख्यमंत्री कौन है? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। एक प्रश्न यहाँ पे पूछा गया है पीरियोडिक टेबल से कि जो पीरियोडिक टेबल है इसमें आवर्त का जो आखिरी तत्व होता है ना उसको क्या बोलते हैं? तो जो पीरियोडिक टेबल है इसमें आवर्त का जो आखिरी तत्व होता है उसको कहते हैं अक्रिय गैस, या अक्रिय गैस कह दो या फिर कह दो नोबल गैस, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया है कि ध्वनि होती है, जो साउंड होती है ना, जो साउंड का जो वेग होता है ये सबसे ज्यादा किसमें होता है? तो साउंड की बात करें तो साउंड का सबसे ज़्यादा जो वेग होता है ये होता है ठोस पदार्थों में होता है, मतलब ठोस वस्तुओं में, और कम होता है लिक्विड में होता है, ठीक है। फिर देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है जड़ और तने का जो ऊपरी हिस्सा होती है, जैसे जड़, ये जड़ है तने है, तो इसका जो ऊपरी हिस्सा होता है ना, इस, ये इसमें कौन सा टिश्यू पाया जाता है? तो जड़ और तने का जो ऊपरी हिस्सा होता है इसमें पाया जाता है मेरिस्मेटिक टिश्यू पाया जाता है। एक क्वेश्चन यहाँ पूछा है कि जो पौधे जगत है इसमें थैलोफाइटा किसे कहा जाता है? तो पौधे जगत की बात करें तो इसमें जो थैलोफाइटा कहते हैं ये कहते हैं शैवाल को कहते हैं, यानी कि एल्गी को कहते हैं। एक प्रश्न देखिए यहाँ पे ये पूछा गया है कि जो मछली होती है, फिश होती है, इसका जो हार्ट होता है, हृदय होता है, इसमें कितने चैम्बर होते हैं? तो फिश की बात करें, मछली की बात करें तो इसके जो हार्ट होता है ना इसमें होते हैं दो चैम्बर होते हैं, ठीक है। एक प्रश्न देखिए यहाँ पे ये पूछा गया है कि जो फल होते हैं, फ्रूट्स जो होते हैं, इनको प्राकृतिक रूप से यानी नेचुरली, नेचुरल तरीके से पकाने के लिए कौन सा केमिकल काम में लिया जाता है? तो जो फ्रूट्स होते हैं, फल होते हैं, इनको नेचुरली पकाने के लिए इथाइलिन यूज किया जाता है, और अगर आर्टिफिशियल पूछा जाता तो उत्तर हो जाता है एसिटाइलिन, ठीक है। फिर पूछा गया कि येलो नेशनल पार्क है ये कहाँ पे स्थित है? तो नेशनल, ये येलो नेशनल पार्क की बात करें, येलो राष्ट्रीय उद्यान ये है यूएसए में, और यूएसए की बात करें तो राजधानी है वॉशिंगटन डीसी और प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, ठीक है, और मुद्रा है डॉलर। फिर एक प्रश्न यहाँ पूछा गया चीन का कि चीन के प्रधानमंत्री कौन है? तो चीन के प्रधानमंत्री ली किंग किंग है, ठीक है। देखो ली किंग किंग है, ये तो प्रधानमंत्री हो गए चीन के, और चीन के अगर राष्ट्रपति पूछे जाएं तो शी जिनपिंग है। साथ ही अगर हमसे पूछ दिया जाए चीन है इसकी राजधानी कौन सी है, तो चीन की राजधानी है बीजिंग, ठीक है। एक प्रश्न देखिए यहाँ पे ये पूछा गया है कि राज्यसभा है इसमें कितने अध्यक्ष होते हैं? तो राज्यसभा की बात करें तो इसमें अध्यक्ष होते हैं 250 अध्यक्ष, ठीक है।
फिर देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि जो मद्रास हाई कोर्ट है इसके चीफ जस्टिस कौन है। तो मद्रास हाई कोर्ट की बात करें तो इसके चीफ जस्टिस है वी के थालीरमन, ठीक है। एक प्रश्न यहाँ पे पूछा गया है कि द्रोणाचार्य अवार्ड है ये किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो द्रोणाचार्य अवार्ड की बात करें तो ये दिया जाता है कोच को दिया जाता है, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे पूछा है रघुवंशम पुस्तक है इसके लेखक कौन है। तो रघुवंशम पुस्तक की बात करें तो इसके लेखक है कालिदास। एक प्रश्न यहाँ पे पूछा है कि सेवंथ पे कमीशन है इसके अध्यक्ष कौन है। तो सेवंथ पे कमीशन के अध्यक्ष है अशोक कुमार माथुर। एक प्रश्न पूछा गया है दूरदर्शन के अध्यक्ष कौन है। तो दूरदर्शन की बात करें तो इसके अध्यक्ष हैं सुप्रिया साहू हैं, वो दूरदर्शन की अध्यक्ष हैं, चेयरमैन है। फिर पूछा गया कि ये पंचतंत्र जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है। तो इसके लेखक है विष्णु शर्मा। एक प्रश्न यहाँ पे पूछा है कि ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का जो कौन सा सागर है जिसको अलग करता है। तो जो ऑस्ट्रेलिया है ये न्यूजीलैंड का जो तस्मान सागर है इसको अलग करता है। क्या क्वेश्चन था कि ऑस्ट्रेलिया है ये न्यूजीलैंड के कौन से सागर को अलग करता है। तो ऑस्ट्रेलिया है ये न्यूजीलैंड का जो ये तस्मान सागर है इसको अलग करता है। फिर यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया कि कौन सी विटामिन है जिसकी कमी से रक्त का थक्का नहीं बन पाता है। तो देखो जब हमारी बॉडी में अगर विटामिन के की कमी होगी तो हमारी बॉडी में रक्त का थक्का नहीं बन पाएगा। यानी कि जैसे मान लो आपको चोट वोट लग गई और आपकी ब्लीडिंग हो रही है और आपके मानो कि विटामिन के की कमी है तो जो ब्लीडिंग है ना वो रुक नहीं पाएगी क्योंकि ब्लड का थक्का नहीं बन पाएगा इस वजह से। फिर देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया है कि पौधे में जो पौधे होते हैं उसमें पानी और कैल्शियम का अवशोषण है ये कौन सा तत्व करता है। तो जो प्लांट्स होते हैं ना इसमें पानी और कैल्शियम का जो अवशोषण करता है ये करता है बोरोन। यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया है कि राइबोसोम है ये किसका फैक्ट्री है। तो राइबोसोम की बात करें तो प्रोटीन की फैक्ट्री से माना जाता है। एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है कोशिका की खोज किसने की। तो कोशिका की बात करें तो इसकी खोज की है रॉबर्ट हुक ने। फिर पूछा गया कि वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है। तो वनस्पति विज्ञान की बात करें तो थियोफ्रस्ट है, ये वनस्पति विज्ञान के जनक है। फिर हमसे पूछा गया कि साउथ कोरिया की राजधानी क्या है, जो कि है सियोल। और साउथ कोरिया की, नॉर्थ कोरिया की बात कर दी जाती तो प्योंगयांग हो जाता। और अगर हमसे पूछ लिया जाता कि साउथ कोरिया की मुद्रा क्या है तो वोन है, ये साउथ कोरिया की मुद्रा है। फिर देखिए यहाँ पे मैथ्स का एक क्वेश्चन पूछा गया है, टाइम एंड वर्क से क्वेश्चन है और बहुत आसान क्वेश्चन है। कह रहा है कि ए है ये चार दिन काम करता है, बी छः दिन काम करता है, सी बारह दिन काम करता है, तो ए बी सी ये तीनों मिलकर काम करें तो कितने दिन में काम पूरा होगा। तो देखो ऐसा क्वेश्चन करने के लिए सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि टोटल वर्क कितना है। तो टोटल वर्क कैसे निकालते हैं, देखो टोटल वर्क की बात करें तो वो निकालते हैं इन तीनों का एलसीएम, और इन तीनों का एलसीएम क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो बारह हो गया टोटल वर्क। अब ये बारह जो टोटल वर्क हो गया है इसको ए बी सी ये तीनों मिलकर कितने दिन में करेंगे, तो इसके लिए पहले हमको सबकी एफिशिएंसी पता होनी चाहिए, यानी क्षमता पता होना चाहिए कि भाई किसकी क्षमता कितनी है। तो अब ए की बात करें तो ए चार दिन में काम कर रहा है, तो एफिशिएंसी कैसे निकालेंगे कि बारह में चार का भाग दे देंगे तो एफिशिएंसी आ जाएगी तीन। इसी तरह से बी की एफिशिएंसी क्या होगी, बारह में छः का भाग दे देंगे तो कितनी बार जाएगा, दो, तो बी की एफिशिएंसी दो आ गई। और सी की एफिशिएंसी क्या करेंगे, बारह में बारह का भाग दे देंगे तो सी की एफिशिएंसी आ गई एक। तो यानी इन तीनों की जो एफिशिएंसी है, इन तीनों की एफिशिएंसी को मिलाएं तो कितनी हो गई, छः हो गई। और हमसे पूछा है कि ए बी सी ये तीनों मिलकर ये जो टोटल काम है बारह, इसको कितने दिन में काम करेंगे। तो इन तीनों की ए बी सी इन तीनों की एफिशिएंसी क्षमता कितनी है, छः है, तो छः से भाग दे देंगे तो यानी उत्तर क्या आ जाएगा, दो दिन में, ठीक है। फिर देखिए एक क्वेश्चन कैलेंडर का पूछा जा रहा है और ये मैं हर बार बताती हूँ गाइस। देखिए मैंने REASONING में चैप्टर करा रखा है, कैलेंडर बहुत अच्छे से मैंने करा रखा है ट्रिक्स के साथ, तो आपने वो नहीं देखा है तो NAMDEV ACADEMY की प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पे REASONING की प्लेलिस्ट खोलिए, उसमें से आप कैलेंडर जो चैप्टर है उसको देख सकते हैं। मैंने बहुत अच्छी अच्छी ट्रिक्स के साथ कराया हुआ है, तो ये क्वेश्चन बहुत आसानी से आप कर पाओगे। इसके लिए कुछ भी नहीं करना है, बस एक फॉर्मूला है। क्या करेंगे हम, डेट लिखेंगे, फिर मंथ कोड लिखेंगे, उसके बाद ईयर लिख देंगे और ईयर में लास्ट की दो डिजिट लिखते हैं, उसके बाद लीप ईयर लिख देंगे, फिर सेंचुरी कोड लिख देंगे और डिवाइड कर देंगे सात से। अब सात से डिवाइड करेंगे, उसके बाद जो शेष बच जाएगा ना वही हमारा उत्तर होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं मानती हूँ कि जैसे इनको जोड़ के जितना भी आया और उसको हमने डिवाइड किया सात से और हमारा शेष क्या बच गया, सही शेष बच गया, एक शेष बच गया, तो क्या उत्तर होगा। तो देखो जीरो की बात करें तो जीरो कोड होता है संडे का, एक कोड होता है मंडे का, दो कोड होता है ट्यूसडे का, इसी तरह से चलता जाता है चलता जाता है, ठीक है। तो एक शेष बच गया तो उत्तर हो जाएगा मंडे, अगर जीरो शेष बचता तो संडे हो जाता, दो शेष बचता तो ट्यूसडे हो जाता। इस तरह से क्वेश्चन होंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ पे नंबर सीरीज का इस प्रकार से पूछा गया है कि पाँच के बाद नौ आ रहा है, नौ के बाद सत्रह, सत्रह के बाद तैंतीस, तो नेक्स्ट टर्म क्या आएगी। तो हम देखते हैं, देखो अब हम क्या करेंगे, पाँच गुना दो कर लेते हैं तो दस, दस में से एक माइनस कर दिया तो नौ आ गया, पाँच, फिर नौ गुना दो करते हैं तो अट्ठारह और माइनस एक कर देंगे तो सत्रह, ठीक है। फिर है सत्रह गुना हमने दो कर लिया तो चौंतीस और चौंतीस में से एक माइनस कर लिया तो तैंतीस, तो इसी तरह से यहाँ पे क्या हो जाएगा, तैंतीस गुना दो माइनस दो माइनस एक, ठीक है। जब तैंतीस गुना दो मैंने किया तो मेरे को मिला छियासठ और छियासठ में से एक माइनस कर देंगे तो पैंसठ उत्तर आ जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन वेन डायग्राम का लगातार हर शिफ्ट में देखने को मिल रहा है। जैसे आपको यहाँ दे रखा है स्कूल, कार और टेबल, इनके बीच में क्या संबंध होगा? तो देखो स्कूल, कार और टेबल ये तीनों अलग अलग चीजें, इनमें किसी प्रकार का कोई संबंध नहीं है, तो इनका जो वेन आरेख है वो अलग अलग ही बन जाएगा, स्कूल, कार और टेबल, ठीक है, ये उत्तर हो जाएगा इसका। फिर देखिए यहाँ पे काउंटिंग फिगर से लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। जैसे मान लो आपको एक फिगर दे रखा है, एक आकृति दे रखी है, इस प्रकार की कोई आकृति दी हुई है और आपसे पूछ लिया कि इसमें ना कितने ट्रायंगल होंगे, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा इसमें कितने पार्ट बन रहे हैं। तो देखो देखते हैं कितने पार्ट है, एक दो तीन चार, चार पार्ट है, तो जोड़ देंगे इनको, एक दो तीन और चार। अब इनको हमने जोड़ा तो उत्तर आया दस, दस त्रिभुज बन रहे हैं इसमें। फिर देखिए मिरर इमेज से लगातार क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो देखिए जैसे मान लो आपको एक वर्ड दिया है बुक और आपको बोला है कि इसकी मिरर इमेज बताओ, तो हम क्या करेंगे, जैसे यहाँ पे ये लगा हुआ है, कांच लगा हुआ है और हमें बताना है कि इसकी मिरर इमेज होगी क्या होगी। तो देखो कांच लगने पे क्या होता है, ये सारे अक्षर उल्टे दिखाई देंगे लेकिन पोजीशन नहीं बदलेगी, पोजीशन तो सेम रहेगी, यानी कि कांच के सबसे नज़दीक क्या है, के है, तो यहाँ पे के आएगा लेकिन के उल्टा नजर आएगा, इस तरह से बन जाएगा के, ठीक है। और फिर ओ है वो उल्टा सीधा इसी प्रकार बनेगा, बी इस तरह से बन जाएगा। तो जो फाइनल उत्तर है वो हो जाएगा ये इस तरह से हो जाएगा, ठीक है, ये ये उत्तर आ जाएगा हमारा, ठीक है। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स के पास, रिलेटिव्स के पास, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। और अगर अभी तक आपने NAMDEV ACADEMY यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटी के चिन्ह को दबा लीजिए, जिससे आपको हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। Thank you for watching this video.